अभी उनकी वर्तमान भावनाएं क्या हैं आपके लिए, क्या महसूस करते हैं, दिल से चुनिए कोई एक तस्वीर। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है कि अभी उनकी वर्तमान भावनाएं क्या हैं आपके लिए, वो क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, सब कुछ बताएंगे। आपके सामने दो तस्वीरें हैं, दो नंबर हैं, आपको जो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे उसे आप चुन लीजिए। अपने मन को शांत करके, अपनी आंखें बंद करके दो मिनट गहरी लंबी सांस लीजिए, फिर अपने ईश्वर को याद करके उनसे प्रार्थना कीजिए कि वो आपको सही ऑप्शन चूज़ करने में मदद करें। फिर आप अपना ऑप्शन चूज़ कर लीजिए और अपनी रीडिंग देखिए। और अगर आपसे पहले वाले ऑप्शन की रीडिंग मैच ना हो तो आप दूसरा भी सुन लिया कीजिए, हो सकता है वो पूरा मैच कर जाए, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है और यहाँ बहुत सारे लोगों की एनर्जी होती है। सारी चीज़ें आपसे मैच करें ये ज़रूरी नहीं है, तो जो आपसे मैच करे उसे रख लीजिए और जो मैच नहीं करे उसे दूसरों के लिए छोड़ दीजिए। अगर आपने चुना है फर्स्ट वाला ऑप्शन डबल थ्री नंबर, तो आपके पर्सन की क्या वर्तमान भावनाएं हैं, वो क्या सोचते हैं, सब कुछ बताएंगे। और सबसे पहले बताएंगे साइन और एलिमेंट। बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है यहाँ पर air sign, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Tula, Kumbh राशि की एनर्जी है। एरिस, लियो, सैजिटेरियस, मेष है धनु राशि, इसकी एनर्जी भी बहुत है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि की एनर्जी थोड़ा कम है पर है। इस तरह से यहाँ पर जो साइन और एलिमेंट है वो हमने आपको बताए। अब हम आपको बता देते हैं डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की सोलह तारीख, सात तारीख, सत्ताईस तारीख, नौ तारीख, एक तारीख, बारह तारीख, तेईस तारीख, तीन तारीख, पाँच तारीख, चौदह तारीख, पच्चीस तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती है आपकी या आपके पर्सन की। बर्थ मंथ बता देते हैं। बर्थ मंथ हो सकता है अप्रैल, सितंबर, फरवरी, जुलाई, जून और नवंबर। ये बर्थ मंथ हो सकता है। नेम के इनिशियल की बात कर लेते हैं। नेम के इनिशियल में G, S, O, M, Y, A, F, K, U, I, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। कंडीशन बता देते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने एक्स के बारे में देख रहे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने लव पार्टनर के लिए देख रहे हैं। हम आपको बता दें कि आप उनके बारे में बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हैं। आपको पास्ट टाइम में बहुत सारे धोखे मिले हैं शायद, और अब आप इन चीज़ों से दूर रहते हैं। अब आप इन चक्करों में नहीं पड़ना चाहते, फिर से वही तकलीफ़ें नहीं अपनी लाइफ में लाना चाहते, इनवाइट करना चाहते हैं। तो आपने सभी से दूरियाँ बना ली हैं, ऐसे रिश्तों से दूरियाँ बना ली हैं। और आपके जो पर्सन हैं वो आपके साथ ही काम करने वालों में से लग रहे हैं। वो बॉस हो सकते हैं, सेक्रेटरी हो सकते हैं, आप एक ऑफिस में काम करते हैं, आपके कॉलेज फ्रेंड हो सकते हैं, मतलब बहुत मिलना जुलना होता है। उनकी एनर्जी कुछ इस तरह से है कि बहुत समझदार हैं वो, बहुत समझदार हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि लाइफ में बहुत ज़्यादा इच्छाएँ नहीं रखनी चाहिए और बहुत सिंपल नेचर है उनका, बहुत नेचर लविंग है, नेचर लविंग बहुत है, उन्हें नेचुरल सीन बहुत पसंद है। उन्हें ऐसे हरियाली के बीच में बैठना बहुत अच्छा लगता है, उन्हें एकांत में रहना अच्छा लगता है। और हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए तो बता दें कि उनके जो पर्सन है उनमें कोई ऐसा टैलेंट है, शायद आर्टिस्ट हैं वो, या बहुत अच्छी पेंटिंग करते हैं, बहुत अच्छी सिंगिंग करते हैं, कुछ ऐसा टैलेंट है कि बहुत सारे लोग उन्हें पसंद करते हैं। लेकिन उन्हें अभी तक ऐसा कोई नहीं मिला था जिसे उन्होंने दिल से पसंद किया हो, इंटेंशनली नहीं, लेकिन हाँ, कब उन्हें आपसे प्यार हो गया, कब वो आपकी तरफ इतना आकर्षित हो गए कि उन्हें पता ही नहीं चला। उन्होंने जितना आपको देखा है, जितना आपको समझा है, उससे कहीं ज़्यादा आपको पसंद करने लगते हैं। जब भी आपसे बात करते हैं कुछ ना कुछ नया आपसे उन्हें सुनने को मिलता है। लाइफ को लेके आपकी जो बातें हैं वो उन्हें बहुत इम्प्रेस करती हैं। तो आपकी जो पर्सनैलिटी है कहीं ना कहीं वो इतनी अट्रैक्टिव है, ऐसा उनको लगता है, वो ऐसा महसूस करते हैं कि आप जिससे भी बात करो वो आपकी तरफ आकर्षित हो जाता है। आप में कुछ ऐसा अट्रैक्शन है कि हर कोई आपसे प्रभावित हो जाता है, जबकि वो खुद भी बहुत टैलेंटेड हैं, लेकिन वो आपसे बहुत प्रभावित होते हैं, आपकी बातों से। ऐसा लगता है उन्हें जैसे कि आपकी बातें उन्हें हील कर रही हैं, हीलिंग कर रही हैं उनकी। तो उनके भी जो पास्ट लाइफ के एक्सपीरियंस थे वो बहुत अच्छे नहीं थे प्यार के बारे में।
बहुत जल्दी वो भी किसी पर विश्वास करने वालों में से बिल्कुल भी नहीं है। बहुत जल्दी विश्वास कर लें, बहुत जल्दी आगे बढ़ जाएं, बहुत जल्दी किसी को भी पसंद कर लें, इस तरह का उनका नेचर नहीं है। वो खुद भी इस इन रिश्तों में विश्वास नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें भी पास्ट टाइम में धोखे मिले हैं शायद। कुछ उनके जो एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छे नहीं रहे। पर आप दोनों की दोस्ती बहुत अच्छी है और आप दोनों की दोस्ती धीरे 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 आगे बढ़ रही है। आप शायद बिल्कुल भी बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेते हैं कि आप उनसे ज़्यादा बात करें। आपने अपनी एक बना ली है, लिमिट बना ली है, आप उस सीमा से बाहर नहीं जाके बात करते किसी से भी। लेकिन आपके जो पर्सन है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। वो भी आप पर बहुत जल्दी यकीन नहीं कर रहे थे शुरुआत शुरुआत में, लेकिन जब आपसे बात की, जब आपको जाना, जब आपको समझा, तब वो ये सोचते हैं कि शायद आप जैसा इंसान मिलना आसान नहीं है आजकल की दुनिया में। ज़माने में इतने धोखेबाज लोग हैं, इतने झूठे और फरेबी लोग हैं, और आप जैसा सच्चा, आप जैसा मासूम उन्हें कैसे मिल गया। कई बार आपके मन में भी ऐसा आता है कि कोई इंसान इतना अच्छा कैसे हो सकता है। जब आप उनसे बात करते हैं आपके मन में आता है कि कहीं कुछ तो है इनके दिल में जो आप पढ़ नहीं पा रहे, जो आप समझ नहीं पा रहे, या फिर समझ कर भी आप अनजान बनने रहना चाहते हैं क्योंकि आप अब इस रिलेशन में आगे नहीं बढ़ना चाहते। तो आपके जो पर्सन है बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर। उन्हें मौका मिलेगा धीरे धीरे तो वो आपके और करीब आना चाहते हैं, आपको और ज़्यादा समझना चाहते हैं। इसको आप गलत वे में मत लीजिए। वो फिज़िकली नहीं, बहुत आत्मिक लेवल पर आपसे जुड़ना चाहते हैं, स्पिरिचुअल लेवल पर। उनकी सोच बहुत अच्छी है। और जो लोग एक्स के बारे में देख रहे हैं तो हम आपको बता दें कि आपके एक्स जो भी उन्होंने गलतियां की, मजबूरी में जाकर कुछ भी ऐसा किया जो उन्हें नहीं करना चाहिए था और आपका रिश्ता टूटा, जो भी उन्होंने किया, उन सब का उन्हें बहुत पछतावा है, बहुत रिग्रेट है, शर्मिंदगी है उन्हें अपने किए पर। उनकी ऐसी एनर्जी है अभी, वो जो महसूस करते हैं कि उन्होंने दुनिया के दूसरे लोग भी देखे आपके बाद, उन्हें हो सकता है उन्हें बड़ा गुमान था अपने आप पर कि वो बड़े खूबसूरत हैं, बहुत सारे लोग उन्हें पसंद करते हैं और उन्हें दुनिया में कोई कमी नहीं है आप जैसे लोगों की। उन्हें आप जैसे एक नहीं हज़ार मिलेंगे, इस तरह से उनकी सोच हुआ करती थी। तो वो जब आपसे दूर हुए, दूसरों के करीब हुए, तब उन्हें ज़माने की ठोकर पड़ी और उन्हें समझ में आ गया कि कोई अपना नहीं है यहाँ। जितना प्यार आपने दिया, जितना आपने उन्हें चाहा, कभी कोई डिमांड नहीं की, वैसा तो उन्हें कोई मिला ही नहीं। तो अब उनकी अक्ल ठिकाने लग गई है। अब उन्हें समझ आ गया है कि अगर आप उन्हें वापस मिल जाते हो, आप उनकी ज़िंदगी में फिर से आने को तैयार हो जाते हो, तो जैसे लॉटरी लग जाएगी उनकी। जी हाँ, वो ऐसा ही सोचते हैं। उनको यकीन हो चला है कि उन्हें कोई आपसे अच्छा नहीं मिलेगा। अब जितना भी घमंड था वो चूर हो चुका है। उनकी ऐसी सोच अब बन रही है धीरे धीरे कि काश कि वो आपको अपनी ज़िंदगी में वापस ले आए। हो सकता है उसके लिए कुछ स्टेप उठाएंगे, कुछ कदम आगे बढ़ाएंगे आप, आपके लिए। और अगर आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं तो फिर आप खुश हो जाइए, वो बहुत जल्द आने वाले हैं आपकी ज़िंदगी में। कुछ ऐसे वादे भी करेंगे जिसका आपने इंतज़ार किया है। तो अब आप हमें बताइए कि आपने किसके लिए ये रीडिंग देखी, अपने एक्स के लिए या अपने लव पार्टनर के लिए? जिसके लिए भी देखी है, दोनों ही कंडीशन में आपके पर्सन बहुत पॉजिटिव हैं आपके लिए, आपके साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करके शेयर कर दीजिए। बात कर लेते हैं सेकंड ऑप्शन की। अगर आपने चुना है सेकंड ऑप्शन डबल फाइव नंबर और आप जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन की वर्तमान भावनाएं क्या हैं, क्या महसूस करते हैं वो, क्या सोचते हैं आपके बारे में, सब कुछ बताएंगे। और सबसे पहले बताएंगे साइन और एलिमेंट। बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है यहाँ पर अर्थ साइन, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि की एनर्जी बहुत है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी बहुत है। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि की एनर्जी भी है पर थोड़ा कम है। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की दो तारीख, तेरह तारीख, पाँच तारीख, तेईस तारीख, चौदह तारीख, इक्कीस तारीख, ग्यारह तारीख, छब्बीस तारीख, आठ तारीख, दस तारीख, अट्ठाईस तारीख और बाईस तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब बर्थ मंथ की बात कर लेते हैं। बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, अक्टूबर जो अभी चल रहा है, मई, अगस्त, जनवरी और मई, शायद बता दिया है मैंने। अब नेम के इनिशियल की बात कर लेते हैं। नेम के इनिशियल में हो सकता है D, N, R, H, J, T, V, Z और एफ। ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। यहाँ पर जो एनर्जी है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग हो रही है, एक नई शुरुआत है। वो किसी से मिले हैं, आप लोग किसी से मिले हैं जो अभी नई नई आपकी दोस्ती हुई है, या तो फिर आपकी क्लास में कुछ ऐसे आपकी अभी बात शुरू हुई है किसी से, किसी ने आपको प्रपोज़ किया है, कुछ ऐसा नया रिश्ता यहाँ दिख रहा है। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो सिंगल थे अभी तक और उनकी लाइफ में कुछ ऐसा हो रहा है, बहुत सडन चेंज हुआ है, कोई नया आया है जो उनके दिल के करीब हो रहा है। और आपको भी ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि आप, आप प्यार में विश्वास नहीं रखते हैं, आप अब इस बात में विश्वास ही नहीं रखते कि आपकी ज़िंदगी में आपको लव रिलेशन किसी के साथ बनाना है, आपको आगे बढ़ना है, किसी के साथ प्यार करना है, क्योंकि अब आप अपने एनर्जी को बिल्कुल ही चेंज कर चुके थे। अभी आप सेल्फ लव करते हैं, अपने आप के ऊपर बहुत ध्यान देते हैं, अपने कैरियर पर बहुत ध्यान देते हैं, पूरा फोकस आपका कैरियर पर है। पर पता ही नहीं चला ये इंसान कहाँ से आपकी ज़िंदगी में आ गया और आपके रह रह के आपको उसकी याद आती है। वो आपके काफ़ी केयरिंग है शायद वो, और आपको कई बार हेल्प करते हैं। कई बार आपने महसूस किया है ये ऐसा कि वो दोस्ती से कुछ ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं, पर उनका इंटेंशन गलत नहीं है, वो आपकी हेल्प करते हैं कई बार, तो आप उनसे दूरियाँ भी नहीं बनाते। लेकिन हाँ, अब आपको कुछ ना कुछ ऐसा मन में एहसास होता है कि कुछ तो है। तो यहाँ पर जितने भी लोग हैं वो सारे कुछ न्यू बिगनिंग वाले हैं। न्यू बिगनिंग मतलब ऐसा नहीं कि दोस्त भी अभी बने हैं, दोस्ती उनकी है, दो चार छः महीने तो फिर भी हो रहे हैं कुछ लोगों को, कुछ लोगों को कम टाइम हुआ है। लेकिन हाँ, अभी जैसे उन्होंने कई लोगों ने तो प्रपोज़ कर भी दिया है, कई लोग ऐसे भी हैं उनके पर्सन अभी उनको प्रपोज़ करने का सोच रहे हैं। पर हाँ, धीरे-धीरे आपको एहसास हो रहा है कि हाँ, कुछ तो है, दोस्ती से ज़्यादा है जो। तो इस तरह से एनर्जी दिख रही है, एक न्यू बिगनिंग है। तो यहाँ नेगेटिव एनर्जी बिल्कुल भी नहीं है, सब पॉजिटिव है। और आपके जो पर्सन हैं वो आपको लेकर बहुत पॉजिटिव हैं। उनको ऐसा लगता है कि जैसे हो सकता है कि अभी तक वो मैरिड थे या अनमैरिड थे या सिंगल थे, लेकिन उन्होंने इतना प्यार किसी से नहीं पाया, इतनी केयर उन्होंने नहीं की किसी की, खुद भी नहीं की, और उन्हें इतना मिला भी नहीं कि किसी ने उन्हें इतना अटेंशन दिया हो, किसी ने उन्हें इतना अपनापन दिया है। ऐसा बहुत सारे लोगों के लिए लग रहा है। तो उनके पर्सन जैसे बहुत खुश हैं आपको, आपसे मिलकर।
आपसे मिलकर ही उन्हें इतनी खुशी मिली है, उन्हें ऐसा लगने लगा है कि हाँ दुनिया में अच्छे लोग भी होते हैं, क्योंकि अब से पहले तक इतने ही धोखे मिले हैं उन्हें, इतने ही झूठे और फरेबी लोग मिले हैं कि अब उन्हें जल्दी यकीन नहीं होता, भरोसा उठ गया उनका। इस दुनिया में जितने भी उनके करीबी, उनके परिवार के लोग ही थे, वो भी बहुत ज़्यादा स्वार्थी थे, बहुत स्वार्थी। उनको जितना ज़रूरत होती थी वो सिर्फ उतनी ही बात किया करते थे। सारे के सारे काम आपके जो पर्सन हैं उनके ऊपर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल देना, लेकिन उनकी बात नहीं समझना, कभी उन्हें केयर नहीं करना उनकी, कभी उनसे दो प्यार के बोल नहीं बोलना, इस तरह से उनका एक्सपीरियंस रहा जो उनके करीबी लोग थे, जो उनके परिवार के लोग थे। तो ना ही परिवार से ना ही बाहर किसी दोस्तों से उन्हें ऐसा अपनापन मिला है जो अब उन्हें महसूस हो रहा है। उन्होंने खुलकर नहीं कहा शायद, और आपने भी कुछ एक्सेप्ट नहीं किया है, ये मन ही मन में है। लेकिन धीरे-धीरे वो बहुत पॉजिटिव होने लगे आपको लेकर, बहुत पॉजिटिव होने लगे। उन्हें ऐसा लगने लगा कि जैसे आपसे मिलकर उनको एक नई दुनिया देखने को मिल रही है, एक ऐसे पॉजिटिव थॉट आपसे मिलते हैं, ना कोई बनावट है ना कुछ झूठ है। आपको जो अच्छा लगता है, जो आपको सामने दिखता है, आप वही कहते हो, कोई बनावट नहीं, बहुत सिंपल नेचर है आपका। कई बार तो आप किसी को भी हेल्प करने लग जाते हो, किसी को भी, आप किसी को नहीं भी जानते फिर भी आप उसकी हेल्प करना चाहते हो, तो उन्हें लगता है कि ऐसे लोग भी दुनिया में होते हैं, क्योंकि उनका वास्ता जिन लोगों से पड़ा है अभी तक वो बहुत मतलबी थे, बहुत स्वार्थी थे। जैसा कि अभी-अभी बताया मैंने कि उनकी फैमिली के लोग भी उनसे सिर्फ इसलिए जुड़े थे कि वो स्वार्थ सिद्ध करते थे, अपना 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 मतलब निकल गया, फिर उन्हें मतलब ही नहीं। इस तरह से उन्हें जो भी लोग मिले अभी तक वो ऐसे मिले। अगर वो मैरिड हैं तो भी उनका एक्सपीरियंस बहुत ख़राब था शादी को लेकर। उनके जो लाइफ पार्टनर थे वो बहुत धोखे देकर गए हैं उन्हें, या वो साथ में भी रह रहे हैं तो वो खुश नहीं हैं उस रिलेशन से, इस तरह से लग रहा है। तो आप लोगों के बीच ऐसा भी लग रहा है कि कुछ डिस्टेंस है, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी हैं कई लोग तो, और कई लोग उनके आसपास ही रहते हैं, हो सकता पड़ोस में रहते हैं, ऐसा कुछ है। दूर से देखने पर लगता वो इंसान बहुत खुश है, लेकिन उसकी लाइफ में बहुत अकेलापन, बहुत निराशा थी, बहुत सैड रहते थे वो। आपसे मिलकर उन्होंने जाना है कि खुशियाँ क्या होती हैं। जितनी भी देर वो आपके साथ होते हैं उतनी देर वो खुश रहते हैं, उतनी देर उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे दुनिया में कोई गम नहीं है। और जब आपसे दूर होते हैं तो उन्हें ज़माने के सारे गम नज़र आने लग जाते हैं, क्योंकि उनकी लाइफ में बहुत सारे दूसरे प्रॉब्लम हैं।
और आपसे मिलकर उन्हें ऐसा भी लगता है कि आप जैसे उनकी हीलिंग करते हैं, आप उनको हमेशा पॉजिटिव एनर्जी देते हो। आप जैसे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा टेंशन लेते ही नहीं हो किसी चीज़ की। कहने को बहुत टेंशन है आपकी लाइफ में, बहुत सारे प्रॉब्लम हैं, लेकिन आप अपने चेहरे पर नहीं आने देते उसकी एक सेकंड भी। आप हमेशा खुश रहते हैं, आप हमेशा ही दूसरों की मदद करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी लाइफ बहुत खुश है और आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बहुत प्रॉब्लम है आपकी लाइफ में भी, लेकिन आपको भी लगता है ना कि क्या उसका दुखड़ा सबके सामने रोना, क्योंकि रोने से कुछ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाएंगी, ऐसा आप सोचते हैं, और इसीलिए आपके चेहरे पर एक स्माइल रहती है हमेशा। तो आपके जो पर्सन है बहुत इम्प्रेस होते हैं इस एटीट्यूड से आपके। उन्हें ऐसा लगता है कि कितना बैलेंस है आपकी एनर्जी में। और एक बात बताते हैं कि आपके पर्सन भी ना स्पिरिचुअल टाइप के हैं, ये बचकानी हरकतें करने वालों में से नहीं है, बहुत पॉजिटिव रहते हैं वो भी। लेकिन इंसान को जब बहुत ज़्यादा अपनों से धोखा मिलता है, बहुत तकलीफ़ें मिलती हैं, तो इंसान कितना पॉजिटिव रह सकता है। बस वैसा ही आपके पर्सन को भी कभी-कभी हुआ, लेकिन आपसे मिलकर उन्हें एहसास हुआ है कि नहीं, दुनिया में अच्छे लोग भी हैं। तो ऐसा लगता है कई बार तो वो ईश्वर से thanks बोलते हैं कि आपसे मिलाया। भले ही आप उनके साथ आगे ना बढ़ें, भले ही आपके साथ उनका रिश्ता बहुत लंबा ना चले, पर जितना भी रहेगा वो अच्छा रहेगा, और उनका वश चलेगा तो, तो वो आपको कहीं नहीं जाने देंगे, उनको ऐसा लगता है। और आप क्या सोचते हैं? आप तो बहुत जल्दी यकीन नहीं करते दूसरों पर, आपकी तो अपनी ही दुनिया है, आप उसमें ही मगन हैं, सेल्फ लव करते हैं, और आपको तो ऐसा नहीं है कि आप किसी पे भी डिपेंड होना पसंद करते हैं। आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है आप किसी और पे डिपेंड हों, आप सेल्फ डिपेंड रहना चाहते हैं, अपनी जिम्मेदारियां खुद उठाना चाहते हैं। इस तरह से आप खुलकर कभी बातें करते भी नहीं, अपनी पर्सनल बातें बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, क्योंकि आपको लगता है अब जो हो रहा है वो हो रहा है, पर अपनी लाइफ में जो भी अच्छा समय हम गुजार सकते हैं मुस्कुराकर, स्माइल करके, उसमें भी क्यों आंसू बहाना, क्यों रोना। इस तरह से आपकी सोच है और आपकी यही सोच उन्हें बहुत इम्प्रेस करती है। तो आपके जो पर्सन हैं वो बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर। वो चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ में आ जाओ। आसान नहीं होगा, उनकी भी बहुत मजबूरियां हैं, आपकी भी बहुत सारी मजबूरियां होंगी ज़िंदगी में, बहुत सारे प्रॉब्लम हैं, तो आसान किसी के लिए कुछ भी नहीं। लेकिन हाँ, उनकी जो एनर्जी है, उनकी जो फीलिंग्स है, हम आपको वो बता रहे हैं। आपको मिलकर उन्हें बहुत अच्छा महसूस होता है, एक अलग ही दुनिया में चले जाते जैसे वो बहुत स्पिरिचुअल हैं, बहुत समझदार हैं, और अगर आप दोनों मिलते हैं तो फ्यूचर में आप दोनों ही खुश रहेंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।
मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। लोग क्या कहते हैं इस बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके थोड़ा सा हमें भी मोटिवेट कर दीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड ज़रूर सेंड कीजिए जिसे भी आप मानते हैं। जय माता दी लिखें, जय श्री कृष्णा लिखें, थैंक्स टू गॉड लिखें, थैंक्स टू यूनिवर्स लिखें। हमने आपको पहले भी बताया है कि जब आप उनके लिए ग्रेटिट्यूड सेंड करते हैं तो उनकी बहुत सारी ब्लेसिंग मिलती हैं और जिन्हें आप प्यार देंगे तभी उनकी तरफ से आपको प्यार मिलेगा। यही यूनिवर्स का रूल है, यही उनका नियम है। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।